Hey guys, welcome back to Himachal Gyan. Today we will discuss about the GIRIRAJ newspaper. 12 जुलाई 2020 के करंट अफेयर क्वेश्चन को हम आज डिस्कस करेंगे। इसके बाद इसमें दो एडिशन आए हैं, तो आज हम फर्स्ट पार्ट को इसमें कवर करेंगे, इसके बाद सेकंड पार्ट आएगा, तो उसको भी आपने जरूर देखना है। तो चलिए हम क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। ये रहा पहला प्रश्न, प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री डॉक्टर यशवंत सिंह परमार की कौन सी जयंती मनाई गई? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, एक सौ चौदहवीं जयंती, एक सौ चौदहवीं जयंती ये मनाई गई। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। तो कुछ और इसके बारे में तथ्य जानते हैं कि यह पूर्व दिनों में, मतलब पहले इसको विधानसभा के छोटे से पुस्तकालय सभागार में मनाया जाता था, बट अब इसको पीटरहॉफ होटल में इसको आयोजित किया गया। इस वर्ष इसको पीटरहॉफ में बनाया गया, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, आईआईएम हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है ये सिरमौर जिले में स्थित है। अगर ये पूछा जाए कि सिरमौर जिले में कहाँ है, तो ये, ये आपने याद रखना है, धौला कुआं में ये स्थित है। और इसको कब स्थापित किया गया था? 2014 में इसको स्थापित किया गया था। और ये क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि अभी हाल ही में, अ, इसका एक नए भवन का आधारशिला रखी गई है, तभी ये न्यूज़ में है। अगला क्वेश्चन, शिमला में माल रोड और रिज पर किसकी प्रतिमा स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Shri Atal Bihari Vajpayee, जो कि हमारे प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। तो इनकी जो कि प्रतिमा स्टैच्यू स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। तो जो हमारे मुख्यमंत्री हैं उन्होंने कहा है कि जो पच्चीस दिसंबर, 25 दिसंबर को, अ, वाजपेयी की जयंती के अवसर पर इस प्रतिमा का अनावरण करने के प्रयास वो करेंगे। ठीक है, तो होप है कि 25 दिसंबर को उसका शिलान्यास कर दिया जाएगा। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में जीजी वीसा अभियान आरंभ करने की पहल की है? तो कौन, कौन सा ऐसा जिला है? तो ये जिला है ऑप-, ऑप्शन नंबर सी, कांगड़ा जिला, इसने ये स्टेप लिया है। तो ये जीजी वीसा है क्या है? तो जीजी वीसा का अर्थ है जीने की प्रबल चाह। और इसमें क्या है कि कांगड़ा में जीजी वीसा के अंतर्गत बेटियों के लिए नया कार्यक्रम आरंभ किया है ताकि समाज में बेटियों के प्रति नकारात्मक सोच को बदला जा सके, तो इसलिए ये, अ, पहल शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो आपको कथन बताना है कि जो कि सही नहीं है। तो चलिए पढ़ते हैं। जाइका दक्षिण कोरियाई की एजेंसी है। अगला है, ये पहला चरण 5 जिलों में शुरू किया गया था।
इसके बाद दूसरे चरण में प्रदेश के सभी बारह जिलों को शामिल करने के लिए लगभग ग्यारह सौ चार करोड़ रुपए का प्रस्ताव तैयार किया गया है। हिमाचल प्रदेश सरकार और फसल विविधीकरण के क्षेत्र में जीका का सहयोग दो हज़ार सात में शुरू हुआ है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही नहीं है। जीका एक जापान की एजेंसी है, तो जीका की फुल फॉर्म है जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी। तो याद रखें इसका सही जवाब है ये एक जापान की एजेंसी है। और बाकी सभी ऑप्शंस, जैसे बी ऑप्शन है पांच जिलों में शुरू किया गया है, तो पांच जिले कौन कौन से याद रखें, लोअर एरियाज, याद रखने के लिए लोअर एरियाज। सबसे पहले आप चलें बिलासपुर, हमीरपुर, इसके बाद आप कांगड़ा में, ऊना में एंड then मंडी में। ये पांच जिले हैं, बता दिए मैंने इसके नाम। और ये जो पायलट प्रोजेक्ट शुरू हुआ था दो हज़ार ग्यारह में शुरू किया गया था, दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार अठारह तक ये शुरू हुआ था। तो इसने पाँच सालों में, I think पाँच साल नहीं है, या इन सालों में इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। फिर इसके लिए इसको दो साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया, दो हज़ार बीस तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। अब इसका अगला जो प्रस्ताव रखा गया है कि इसको बारह जिलों में इसको आ, मतलब इसको बारह जिलों में आ, संचालित किया जाएगा। तो ये प्रस्ताव रखा है सरकार के सामने, जब ये पास हो जाएगा तो इसको सारे जिलों में इसको पास आ, मतलब इसको संचालित कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है कि ये जो हिमाचल प्रदेश सरकार है और जो जीका की कोलैबोरेशन थी क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन में दो हज़ार सात में इसको शुरू किया गया था। तो ये तीन ऑप्शन बिल्कुल सही हैं, बाकी मैंने डिटेल में आपको समझा दिया। और ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब नहीं है क्योंकि ये जाइका एक जापान की कंपनी है। नेक्स्ट प्रश्न है, गौ सदनों, गौशालाओं और गौ अभयारण्यों के रख रखाव के लिए भत्ते के रूप में प्रति माह कितने रुपए प्रति गाय दिए जाएंगे? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, इसमें पाँच सौ रुपये दिए जा रहे हैं प्रति गाय, ताकि गायों की जो कि एक अभयारण्यों में रखा जा रहा है, जहाँ कहीं भी रखा जाएगा उनके रख रखाव के लिए उनका खाना पानी जो भी उनकी ज़रूरतें होगी उनके लिए पाँच सौ प्रति गाय वहाँ पे दिए जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश के कौन से ज़िले में स्थापित किया जाएगा? तो पहले ये न्यूज़ में क्यों है तो जानते हैं हम इसके बारे में, जो कि हमारे वन, युवा सेवाएं एंड खेल मंत्री जो कि हाल ही में ही कैबिनेट मंत्री नियुक्त किए गए हैं, उनका नाम है राकेश पठानिया, ने ही केंद्र सरकार के सहयोग से कांगड़ा जिला में राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी। इसके लिए उन्होंने वहाँ पे प्रस्ताव रखा है। तो इसका सही ऑप्शन है कांगड़ा जिले में इसको बनाया जाएगा।
इसके बाद आप नेशनल लेवल पे आपको बताना है कि नेशनल जो कि खेल की स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहाँ पे है, हमारे देश में कहाँ पे है जो स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी, तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला सर्वोच्च सैन्य सम्मान परमवीर चक्र प्राप्त करने वाले पहले हिमाचली कौन थे? ये पहले हिमाचली नहीं थे, ये देश के पहले व्यक्ति थे, तो ये हिमाचली भी हैं। तो इनका नाम है major Somnath Verma Sharma, sorry major Somnath Sharma. इनको ये परमवीर चक्र दिया गया था और ये सबसे पहले व्यक्ति थे और ये हिमाचली थे और कहाँ से, कांगड़ा से संबंध रखते हैं। और इनको ये अवार्ड परमवीर चक्र दिया गया था, मरणोपरांत दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युद्ध विधवाओं की बेटियों को शादी के लिए दी जाने वाली आर्थिक सहायता राशि को पंद्रह हज़ार से बढ़ाकर कितने रुपए किया गया है? तो उसको कितना बढ़ा दिया गया है? तो इसको पंद्रह हज़ार से पचास हज़ार रुपये बढ़ा दिया गया। ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनरेगा के तहत रोजगार की सौ दिनों की सीमा बढ़ाकर कितने दिनों तक कर दी गई है? तो इसका सही जवाब है, पहले आप मतलब कोई भी व्यक्ति जो मनरेगा में काम करता था वो एक साल में सौ दिनों तक काम कर सकता था, बट इसको बढ़ा के कितना कर दिया है, एक सौ बीस दिनों तक इसको बढ़ा दिया है। अब व्यक्ति एक सौ बीस दिनों तक काम कर सकता है। और इसमें जो वेजेस मिलता है, पर डे वेजेस मिलता था, पहले मिलता था वन एटी फाइव, अब उसको भी बढ़ा के दो सौ पाँच रुपया कर दिया है। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। अगला है क्वेश्चन है, हिमाचल सरकार ने जल जीवन मिशन के तहत कब तक राज्य में प्रत्येक घर तक नल के माध्यम से स्वच्छ एवं शुद्ध पेयजल उपलब्ध करवाने का लक्ष्य निर्धारित किया है? एक्चुअली मैंने कई बार इसको डिस्कस किया है, तो चलिए आपने बताना है कि इसका लक्ष्य कब तक रखा है। तो इसका हिमाचल प्रदेश ने इसका लक्ष्य रखा है अगस्त दो हज़ार बाईस में प्रत्येक घर में नल से जल प्रोवाइड किया जाएगा। और नेशनल लेवल में यह लक्ष्य रखा है दो हज़ार चौबीस तक इसको नेशनल लेवल पे इसको पूरा किया जाएगा। तो ठीक है, तो गाइस ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पार्ट वन के। आई होप आपको वीडियो जरूर पसंद आएगी। तो वीडियो को लाइक एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें साथ में। तो thank you very much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।